अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं Shama zainab khan। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं French Fries बनाने की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी होते हैं। आज हम रेस्टोरेंट जैसे French Fries घर पर बनाएंगे और वो भी बहुत ही आसानी से। तो चलिए French Fries बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए देखते हैं। French Fries बनाने के लिए हम आलू का छिलका उतार कर इसको पानी में रख लेंगे। अब हम आलू को कट कर लेंगे। फर्स्ट हम इसके एंड को कट करेंगे। आलू के हम पतले पतले स्लाइसेस कर लेंगे। इसको हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। अब हम इसके एक हिस्से को उठाकर इस तरह से कट कर लेंगे। अगर आपको सही से French Fries कट करना नहीं आ रहा है तो आपको मार्केट में French Fries कटर भी मिल जाता है, उससे भी आप इसको कट कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह के शेप का आप कट कर लें। इतना मोटा और ज़्यादा भी पतला नहीं और ज़्यादा भी मोटा नहीं। इसी तरह हम सभी को कट कर लेंगे। अब हम कट किए हुए आलू को इस पानी के एक बाउल में ऐड कर देंगे। इसको हम अच्छे से एक बार वॉश करके इसका पानी फेंक देंगे। फिर हम इसमें नया पानी ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको हम आधे घंटे तक रख देंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसको पंद्रह मिनट भी रख सकते हैं। आलू को भीगते हुए आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसको फिर से दो पानी से वॉश कर लेंगे। अब हम इस आलू को किचन टॉवल के ऊपर ऐड करके अच्छे से पोंछ लेंगे। या नहीं तो आप इसको बाहर धूप में भी सुखा सकते हैं, या तो आप इसको पंखे के नीचे रखकर भी सुखा सकते हैं। आलू के अंदर से पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए लेंगे हम एक पैन। इसके अंदर हम तेल ऐड कर लेंगे। इसको हम डीप फ्राई करेंगे, इसीलिए हम तेल थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसके अंदर हम Fries को ऐड कर देंगे। तेल के अंदर Fries को आहिस्ते ऐड करें, नहीं तो इसकी छींटें उड़ सकती हैं। गैस को हाई फ्लेम पर रखेंगे। इसको हम चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। इसको हम टर्न कर करके फ्राई करेंगे। इसको हम दो बार फ्राई करेंगे। एक बार हम इसको पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे, दूसरी बार हम इसको अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अब हमें इनको फ्राई करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल कर एक छन्नी में रख लेंगे ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा ऑयल है निकल जाए। इसी तरह हम बाकी जो बचे हुए हैं इनको भी फ्राई कर लेंगे। इनको भी हम चार से पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। अब हम इनको भी बाहर निकालकर एक छन्नी में रख लेंगे।
इस फ्राई की हुई Fries को हम एक प्लेट में ऐड कर लेंगे और इसको हम एक पंखे के नीचे रख देंगे, ये जल्दी से ठंडी हो जाए। Fries हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको एक बार फिर से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसको हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे पाँच से छः मिनट तक। Fries को हम दो बार फ्राई करते हैं। पहली बार में हम इसको आधा फ्राई करके इसको ठंडा करके फिर हम दूसरी बैच में इसको गोल्डन होने तक पाँच से छः मिनट तक इसको हम फ्राई करते हैं। इस तरह करने से आपके Fries बहुत ही टेस्टी और क्रंची बनेंगे, एकदम रेस्टोरेंट जैसे। इसको हमें टर्न कर करके फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं इनका कलर हल्का सा चेंज हो रहा है। फ्राई सब अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसको बाहर निकालकर एक छन्नी में रख लेंगे ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। French Fries बनकर तैयार है। इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए, गर्मा गर्म French Fries बनकर तैयार है। French Fries बहुत ही टेस्टी है, ये एकदम रेस्टोरेंट जैसा ही है। तो इसी तरह आप भी French Fries रेस्टोरेंट जैसे घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए हमारे इस वीडियो को और हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। इंशाअल्लाह मैं आपसे बहुत जल्द मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।